अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स <clears throat> chapter number two derivative exercise 2.3 से पहले कुछ हम रूल्स डिस्कस कर लेते हैं। उसने कहा कि फंडामेंटल रूल्स और डिफ्रेंसिएशन लास्ट लेक्चर में हमने पढ़ा था कि डिफ्रेंसिएशन क्या होता है। हमने कहा था कि the process to find the derivative is called the differentiation तो डेरिवेटिव को फाइंड करने के जो प्रोसीजर हैं, वो हमारे पास रूल्स की फॉर्म में हमारे पास गिवन है। तो हमारे पास यहाँ पे कुछ रूल्स हैं डेरिवेटिव फाइंड करने के। तो हम पहला रूल देख लेते हैं। उसने कहा कि derivative of constant is zero ये बहुत इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज भी है। आप तमाम स्टूडेंट्स इसको एज ए एमसीक्यूज भी देखें। ये बहुत इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज है, मैं आपको दोबारा रिपीट कर देता हूँ। उसने कहा the derivative of constant is zero आपके पास जो कांस्टेंट होता है, कोई भी आपके पास कांस्टेंट हो जाए, उसका जो डेरिवेटिव होगा वो ऑलवेज क्या होगा? ज़ीरो के इक्वल ही होगा। आप थ्री का डेरिवेटिव ले लें, फोर का डेरिवेटिव ले लें, सेवन का डेरिवेटिव ले लें, कोई वैल्यू वन थाउज़ेंड का डेरिवेटिव भी ले लें तो उसका जो डेरिवेटिव होगा वो आपके पास ज़ीरो के इक्वल होगा। सेकंड रूल आपके पास क्या है? उसने कहा कि डेरिवेटिव होता क्या है, हम उसको फाइंड कैसे करते हैं। बहुत आसान तरीका कार है, तमाम बच्चों को बार बार बताया भी हुआ है। उसने कहा कि फ़र्ज़ करेंगे ये आपके पास एक्स की पावर एन है, तो जब हम डेरिवेटिव रूल अप्लाई करते होते हैं तो इसको अब ऐसे हम पावर रूल कहते हैं। तो ये सारे क्वेश्चन ऐसे ही होने हैं, ये बेसिक है उसका। तो जो आपके पास पावर होती है वो आपके पास यहाँ पे मल्टीप्लाई हो जाती है। जो आपके पास एक्स एन माइनस जो आपके पास पावर होती है, हर जो पावर है उसमें से वन क्या होता जाएगा, माइनस होता जाएगा। क्या होता जाएगा, माइनस होता जाएगा। और उसके बाद जो आपके पास वेरिएबल है, अंदर जो वेरिएबल है उसका अगेन डेरिवेटिव होता है। तो आपके पास क्या आ जाएगा, n x n minus one आ जाएगा। और एन आपके पास जब एक्स का डेरिवेटिव लेंगे तो आपके पास क्या आ जाएगा, वन आ जाएगा। तो आपके पास ये रूल्स हैं, इनको आपको फॉलो करना पड़ेगा। इस फॉर्म में आपको एमसीक्यूज भी आ सकता है। सेकंड रूल आपके पास क्या है, उसने कहा सम और डिफरेंस का रूल। जिस तरह के आपने रूल्स लिमिट्स में पढ़े थे बिल्कुल वैसे ही रूल है सम का डिफरेंस का, कि आपके पास कोई से दो फंक्शन आ जाएंगे दरमियान में प्लस या माइनस का साइन आ जाएगा, तो फर्स्ट वैल्यू का derivative plus minus second value का डेरिवेटिव, तो जो आपके पास आंसर आएगा उनको प्लस या आप माइनस कर देंगे, ठीक है, प्लस या माइनस कर देंगे। सेकंड रूल बहुत इंपॉर्टेंट रूल यहाँ से स्टार्ट होते हैं। प्रोडक्ट रूल आपके पास क्या है कि आपके पास कोई से दो फंक्शन हैं और आपने उन दोनों फंक्शंस को आपस में क्या करना है, मल्टीप्लाई भी करना है। तो जब फर्स्ट फंक्शन होगा और सेकंड फंक्शन दोनों आपस में मल्टीप्लाई होंगे तो उसके ऊपर डेरिवेटिव कैसे अप्लाई करेंगे। <clears throat> तो तरीकाकार ये है कि आपके पास जो फर्स्ट फंक्शन होता है वो वैसे का वैसे ही रहता है, तो जो आपके पास सेकंड फंक्शन होता है उसका डेरिवेटिव आ जाता है। इस तरह दरमियान में प्लस आ जाता है, फिर आपने जिसका डेरिवेटिव लिया होता है वो आपके पास पहले मल्टीप्लाई होता है, उसके बाद फर्स्ट वैल्यू का क्या आ जाता है डेरिवेटिव। मैं दोबारा रिपीट कर देता हूँ, हमारे पास पहले फर्स्ट वैल्यू वैसी की वैसी, सेकंड वैल्यू का derivative plus second value multiply होगी और फर्स्ट वैल्यू का क्या होगा डेरिवेटिव। क्वोशेंट रूल बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आपके पास प्रोडक्ट रूल की तरह ही होगा, पर थोड़ा सा डिफरेंस है। अब मैंने इसकी जगह थोड़ी छोड़ी हुई है, उसकी रीज़न बताता हूँ क्यों। उसने कहा कि हमारे पास कोई से दो फंक्शन अगर आपस में डिवाइड हो रहे हैं तो नीचे वाला जो फंक्शन डिनोमिनेटर में होगा वो वैसे का वैसे रहेगा और फर्स्ट जो फंक्शन होगा उसका हम डेरिवेटिव ले लेंगे। सिमिलर जैसे आपने ऊपर किया था, आपके पास जो ऊपर वाला फंक्शन वैसे का वैसे मल्टीप्लाई होगा और जो नीचे वाला फंक्शन होगा उसका डेरिवेटिव आ जाएगा। और इसके दरमियान क्या था पॉजिटिव, बट इसके दरमियान क्या आ जाएगा बेटे नेगेटिव का साइन आ जाएगा। और डिनोमिनेटर में जो वैल्यू होगी जी एक्स उसका आपको क्या कर लेंगे, स्क्वायर कर लेंगे। अब हम कुछ क्वेश्चंस हैं आ, उनको हम सिंप्लीफाई करते हैं वन बाय वन, मैं आपको बताता जाता हूँ। <clears throat> आपने इसको घर में प्रैक्टिस भी करनी है। जी स्टूडेंट एक्सरसाइज 2.3 हम क्वेश्चन नंबर वन से स्टार्ट करते हैं। जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे वो मैं आपको साथ साथ मेंशन भी करता जाऊंगा। आ, हम one by one exercise 2.3 के क्वेश्चन सिंप्लीफाई करते जाएंगे। एक्सरसाइज 2.3 क्वेश्चन नंबर वन देखें। उसने कहा x power four plus two x power three plus x square है। उसने कहा अगर हम पहले इसको वाई लेट कर लें, वाई लेट करने के बाद हम अप्लाई करेंगे डेरिवेटिव ऑन बोथ साइड के ऊपर। तो जब हम डेरिवेटिव बोथ साइड के ऊपर अप्लाई करेंगे तो आपके पास, जैसे मैंने आपको बताया था कि प्लस का और सब्ट्रैक्शन का डेरिवेटिव होता है, तो पहले आप एक्स पावर फोर के ऊपर डेरिवेटिव अप्लाई करेंगे, आप टू एक्स पावर थ्री के ऊपर डेरिवेटिव अप्लाई करेंगे और ये आपके पास एक्स के, क्योंकि ये आपके पास सारे के सारे सम की सीरीज़ है तो सम की सम की वैल्यूज़ हैं। तो जब इसके ऊपर डायरेक्ट अप्लाई किया तो देखें कि आपके पास जो पावर है वो आपके पास क्या हो गई, मल्टीप्लाई हो गई, और इसमें से वन क्या हो गया, माइनस हो गया। तो आपके पास क्या आ गया, फोर एक्स पावर थ्री। सिमिलरली आपके पास जो थ्री है वो यहाँ पे आके क्या हो जाएगा, मल्टीप्लाई, और इसमें से <clears throat> one क्या हो जाएगा, माइनस। बट यहाँ पे उसने किया क्या है, वहाँ इस यहाँ किया क्या है, उसने कहा है कि आपके पास जो कांस्टेंट है उसको हमने बाहर रखा है। आप इसको डायरेक्ट भी कर सकते हैं, ज़रूरी नहीं है, आगे जाके आपने मेजोरिटी क्वेश्चन डायरेक्ट ही करने हैं। तो टू को उसने बाहर रखा है, एक्स पावर थ्री के ऊपर उसने डायरेक्ट अप्लाई किया है, तो प्रोसीजर वही है। यहाँ पे उसने पावर है, पावर उसने यहाँ पे डिनोमिने इधर मल्टीप्लाई कर दिया और इसमें से वन को क्या कर दिया, माइनस कर दिया। Four x power three plus two into आपके पास क्या आ गया, three x square plus two x, तो four x power three plus six x square, six कैसे आया, टू थ्री सिक्स, और ये आपके पास स्क्वायर और ये प्लस टू एक्स आ गया। अब इसका क्वेश्चन नंबर टू देखें।
क्वेश्चन नंबर टू इससे भी ज़्यादा आसान है, पर इससे इसी का इस पावर में जो है वो माइनस है। उसने कहा कि फ़र्ज़ करें, इसको कोई नाम दे देते हैं let equal to y equal to x power three minus two x minus three by two plus three. Differentiate derivative apply कर लें उन बोथ साइड के ऊपर, जैसे आपने क्वेश्चन नंबर वन में किया, अलग अलग इसके ऊपर डेरिवेटिव अप्लाई कर दें, इसके ऊपर अलग किया, इसके ऊपर अलग किया, इसके ऊपर अलग किया। अब यहाँ पे देखें जो आप माइनस थ्री था वो इधर के क्या हो गया, मल्टीप्लाई हो गया, माइनस हो गया, और इसमें से वन माइनस कर देंगे। तो आप इस उसने यहाँ पे जो कांस्टेंट है उसको बाहर रख दी है और ये माइनस थ्री बाई टू वैसे का वैसे रखा है। आपको पता है कि जो आपके पास कांस्टेंट होता है उसका जो डेरिवेटिव होता है वो आपके पास क्या होता है, ज़ीरो के इक्वल होता है। तो ये क्या हो जाएगा, minus three x power minus four और प्लस टू वैसे का वैसे रहा क्योंकि उसने इसको मल्टीप्लाई किया हुआ है। अब ये देखें ये माइनस थ्री जो है वो बाहर आ गई, इसके साथ मल्टीप्लाई हो गई और इसमें से वन को उसने क्या कर दिया, माइनस कर दिया, क्योंकि हमारे पास मैथ का रूल है, डेरिवेटिव का रूल है कि हम माइनस क्या करते होते हैं, माइनस करते होते हैं, और वन को क्या करते हैं, माइनस करते होते हैं। तो minus three x power minus four और ये माइनस प्लस क्या हो गया, माइनस, इस टू के साथ उसने इस टू को क्या कर दिया, कैंसिल। तो आप इसको सिंप्लीफाई करें, एलसीएम लें तो आपके पास क्या रहेगा, माइनस फाइव बाई टू आपके पास क्या रहेगा बेटा, आंसर आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर <clears throat> four पे आ जाएं। यहाँ पे उसने क्या कहा, उसने कहा कि आपके पास से कोई सी दो वैल्यूज़ आपस में क्या हो रही हैं, डिवाइड हो रही हैं। कोई से दो फंक्शन हैं वो आपस में क्या हो रहे हैं, डिवाइड हो रहे हैं। तो जब कोई फंक्शन डिवाइड हो रहा हो तो हमने एक रूल पढ़ा था कि इसको क्वोशेंट रूल अप्लाई करेंगे। तो <clears throat> two x minus three over two x, two x minus one, इसको हम वायलेट कर लेते हैं और डेरिवेटिव अप्लाई कर लेते हैं बोथ साइड के ऊपर। तो डिनोमिनेटर में जो वैल्यू है वो उसको हम वैसे का वैसे लिखेंगे, ऊपर वाली वैल्यू को हम क्या करेंगे, डिराइव कर लेंगे। दरमियान में क्या आ गया, माइनस और टू एक्स माइनस थ्री वैसे का वैसे, और आपके पास क्या आ जाएगा, नीचे वाली वैल्यू का डेरिवेटिव, और डिनोमिनेटर में जो वैल्यू है उसको क्या कर लेंगे, होल स्क्वायर कर लेंगे। तो टू एक्स प्लस वन, आपने टू एक्स का डेरिवेटिव लिया, इसका आंसर क्या आ गया टू, और थ्री की जगह आपके पास क्या आ गया जीरो। ये माइनस वैसे का वैसे two x minus three, two x का डेरिवेटिव क्या होगा बेटा टू, और वन का डेरिवेटिव क्या हो जाएगा जीरो। आप इस टू को इसके साथ मल्टीप्लाई कर लें, two into two x plus one minus two, आपके पास क्या आ जाएगा two x minus three over two x plus one whole square. अब तरीकाकार क्या होगा, टू को इसके साथ मल्टीप्लाई कर दें, ठीक है, या आप इस तरह कर लें, इस टू को कॉमन ले लें और इनको आपस में ऐड कर लें। तो जो भी आप सॉल्व करेंगे या आप इसको इस तरह करें मल्टीप्लाई करके इन दोनों को आपस में ऐड करें, आपके पास क्या आ जाएगा, आंसर आ जाएगा। एक्सरसाइज 2.3 का क्वेश्चन नंबर सिक्स बहुत इंपॉर्टेंट है शॉर्ट क्वेश्चन के लिहाज से। आप इसको देखें, उसने कहा कि आपके पास x minus one over x cube स्क्वायर रूट होल स्क्वायर है, इसको आपको वाई का नाम दे दें। X square root minus one over x square root आपके पास क्या रहेगा होल स्क्वायर। आपको पता है कि इसका फॉर्मूला क्या है, a minus b whole square, a square plus b square minus two a b. आप इसको ओपन करेंगे, आपके पास ए स्क्वायर, इसको ए स्क्वायर हो गया प्लस बी स्क्वायर हो गया माइनस टू ए बी। आप स्क्वायर रूट को कैंसिल कर दें, इसको इसके साथ कैंसिल कर दें, x plus one by x minus, अब ये इसके साथ क्या हो गया बेटा, कैंसिल हो गया, एक्स प्लस ये ऊपर जाके क्या हो गया माइनस, और ये माइनस टू हो गया। तो आप इसके ऊपर क्या करें, अब ये सिंप्लीफाई हो चुका है। अब आप क्या करें, इसके ऊपर डेरिवेटिव अप्लाई कर दें। जब आप एक्स के ऊपर डेरिवेटिव अप्लाई करेंगे तो इसका आंसर क्या आ जाएगा वन, और ये माइनस वन है, इसको बाहर लें, पावर रूल अप्लाई करें इसके ऊपर, तो ये आपके पास क्या रहेगा माइनस वन, और इसमें माइनस वन में आप क्या करें माइनस वन ऐड कर दें, तो ये क्या हो जाएगा माइनस टू, और टू का डेरिवेटिव क्या हो जाएगा जीरो। तो one minus one by x के इसको सिंप्लीफाई करें तो आपके पास क्या आ गया बेटा, इसका आंसर आ गया। क्वेश्चन नंबर सेवन देखें, उसने कहा कि आपके पास क्वेश्चन नंबर सेवन ये बहुत इंपॉर्टेंट भी है और थोड़ा टेक्निकल सा भी है, इसको देखें। उसने कहा कि आपके पास अगर वन प्लस एक्स के रूट है और इंटू आपके पास क्या आ गया x minus x three by two और एक्स क्यू रूट है, इसको आप क्या कर लें, लेट कर लें। जब आप इसको लेट करेंगे तो आपके पास ये वाई, आपके पास को फंक्शन बन जाएगा वाई का। तो <clears throat> पहले तो आप इसको सिंप्लीफाई करेंगे। सिंप्लीफाई कैसे किया कि आपको पता है कि आपके पास x one plus x को वैसे का वैसे रहा, एक्स माइनस इसको हमने ब्रेक किया है, आप इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो दोबारा यही चीज़ बन जाएगी। तो आपके पास क्या आ गया यहाँ पर x minus x dot x one by two over आपके पास क्या आ गया एक्स के रूट। तो आप देखेंगे वन प्लस एक्स के रूट और इन दोनों में जो आपके पास कॉमन चीज़ आ रही है वो आपके पास एक्स आ रहा है, तो वन माइनस एक्स के रूट आपके पास क्या आ गया, कॉमन आ गया, डिनोमिनेटर में आपके पास क्या आ गया एक्स के रूट होगा। तो आपके पास जब एक्स बाहर रखा तो आपको ये फील हो रहा होगा कि ये आपके पास एक फॉर्मूला बन रहा है, ये आपके पास वन प्लस एक्स के रूट और वन माइनस एक्स के रूट, ये एक दफ़ा पॉजिटिव में है और ये एक दफ़ा माइनस में है। तो आप क्या करेंगे, आप फॉर्मूला बनाएंगे। तो जब फॉर्मूला बनेगा तो एक फर्स्ट वैल्यू का स्क्वायर माइनस सेकंड वैल्यू का स्क्वायर, तो फर्स्ट वैल्यू का स्क्वायर आपके पास वन का स्क्वायर और सेकंड वैल्यू का स्क्वायर आपके पास क्या हो जाएगा, ब्रेक होके एक्स हो जाएगा, ठीक है ना। तो अब एक रूल है कि आपके पास x जो होता है वो x के रूट और x के रूट के इक्वल होता है। ये मैंने आपको बार बार क्लास में बताया हुआ है कि इसकी जगह हम ये लिख सकते हैं, क्योंकि मुझे डिनोमिनेटर में जो x के रूट है उसको कैंसिल करना है, तो मैंने जब इसको इसके साथ क्या कर दूंगा कैंसिल, तो बाकी मेरे पास क्या रह जाएगा x one by two into आपके पास क्या आ जाएगा वन माइनस एक्स। इसको मल्टीप्लाई कर दें तो आपके पास क्या रहेगा एक्स वन बाई टू वैसे का वैसे, इसको इसके साथ मल्टीप्लाई करें तो आपके पास पावर ऐड हो जाएंगी, तो आपके पास क्या आ जाएगा एक्स थ्री बाई टू हो जाएगा। अब आप इसके ऊपर सिंप्लीफाई कर दें और आपके पास क्या आ जाएगा डेरिवेटिव सॉल्व हो जाएगा। आप डेरिवेटिव अप्लाई कर रहे हैं इसके ऊपर एक्स वन बाई टू माइनस थ्री बाई टू आप इसको सॉल्व किया, पावर, अम, यहाँ मल्टीप्लाई हो गई, इसमें से माइनस हो गई, इसको यहाँ पे मल्टीप्लाई किया और पावर आपस में क्या होगी माइनस, आप माइनस वन बाई टू नीचे आके क्या हो गया स्क्वायर रूट, ये भी नीचे आके बस आपके पास स्क्वायर रूट ही रहेगा डिनोमिनेटर में, और आप एलसीएम ले लें, एलसीएम आपके पास क्या रहेगा टू इंटू एक्स के रूट, आप इसको सिंप्लीफाई करें तो आपके पास क्या रहेगा इसका आंसर आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर टेन देखें एक्सरसाइज टू पॉइंट थ्री का। देखें जी बात यह है कि आपके पास, अ, दोनों आपके पास जो, अ, फंक्शन है एफ एक्स और जी एक्स, ये दोनों आपके पास स्क्वायर रूट की फॉर्म में है। तो आप इसको क्या करेंगे, क्या हम इन दोनों को एक ही स्क्वायर रूट में लिख सकते हैं? यस लिख सकते हैं, क्योंकि आपके पास स्क्वायर रूट जो है आपके पास सिंपल है। तो आप इसको <clears throat> इस फॉर्म में भी लिख सकते हैं, वन प्लस एक्स और वन माइनस एक्स, और आपके पास क्या आ गया वन बाई टू। अब आप क्या करेंगे, इसके ऊपर पावर रूल लगा दें। पावर रूल लगाना बहुत आसान है। पावर रूल कैसे लगाते होते हैं कि वन बाई टू आपके पास बाहर आ गया, इसमें से वन माइनस करेंगे, ठीक है, माइनस वन बाई टू आ गया। अब जो आपके पास अंदर वाली वैल्यू है उसका क्या करेंगे, अगेन डेरिवेटिव लेंगे। तो इसका आप क्या किया, अगेन डेरिवेटिव ले लिया, ये तो आपके पास सिंप्लीफाई हो गया। अब यहाँ पे उसने क्या किया है, माइनस वन बाई टू, इसकी इसको वो ऊपर ले गया और इसको डिनोमिनेटर में नीचे ले गया। तो मैथ का रूल आप लोगों ने नाइन्थ क्लास में पढ़ा हुआ है कि अगर आप अंदर वाली चीज़ों को आप इंटरचेंज करें तो साइन क्या हो जाएगा, चेंज हो जाएगा, साइन चेंज हो जाएगा। अब इसके ऊपर आप क्या लगाएं, क्वोशेंट रूल लगा दें। जब आपने क्वोशेंट रूल लगाया तो वन माइनस एक्स वैसे का वैसे और वन प्लस एक्स जो होगा वो आपके पास डेरिवेटिव में आ जाएगा, माइनस आपके पास वन प्लस एक्स वैसे का वैसे और वन माइनस एक्स आपके पास डिराइव हो जाएगा। वन माइनस एक्स का स्केयर कर लें, आप इसको अलग अलग भी कर सकते हैं, आपने इसको सेपरेट कर दिया। वन माइनस एक्स, वन का डेरिवेटिव ज़ीरो और एक्स का derivative one minus one plus x वैसे का वैसे मल्टीप्लाई होगा और एक्स का डेरिवेटिव क्या हो जाएगा माइनस वन। आपने इसको आप इसको इसके साथ मल्टीप्लाई किया, इसको इसके साथ मल्टीप्लाई कर दें। अब आप देखें कि वन प्लस एक्स, अ, ये वैसे का वैसे और ये वन माइनस एक्स जो है वो मैं डिनोमिनेटर में ले आया हूँ, ठीक है। ये यहाँ पे आके क्या हो जाएगा माइनस में। अगर आप किसी चीज़ की पावर को डिनोमिनेटर में लेके आते हैं तो उसकी जो पावर होती है वो आपस में क्या हो जाती है, माइनस हो जाती है। तो मल्टीप्लाई करेंगे। अब क्यों नीचे लेके आया हूँ, इसको इसके साथ क्यों नहीं मिलाया, क्योंकि ये वन माइनस एक्स और ये वन माइनस एक्स, इसने आपस में क्या होना है, मल्टीप्लाई होना है। तो आप सिंप्लीफाई करते हैं। सिंप्लीफाई करने के बाद one minus x plus one plus x और आपके पास क्या आ गया टू। अब आप देखेंगे ये आपके पास फॉर्मूला बन रहा है, फर्स्ट वैल्यू का स्क्वायर माइनस सेकंड वैल्यू का स्क्वायर। लेकिन इससे पहले कि आप ये करें, आप पहले इसको सिंप्लीफाई कर लें, बाद में आपको, अ, करने में प्रॉब्लम नहीं होगी। आपने क्या किया, इसको मल्टीप्लाई किया, पावर्स आपस में क्या हो गई, ये ऐड हो गई। तो इसको इसके साथ कैंसिल कर दें, आपके पास टू बच गया, one plus one divide by आपके पास टू। आप इसको भी इसके साथ कैंसिल कर दीजिएगा, one plus x one by two और one minus x three by two. अब one plus x one by two, one minus x three by two. अब आप इसको ब्रेक करते हैं दोबारा, वन प्लस एक्स और one minus x one by two और वन माइनस एक्स। अब आप देखेंगे आपके पास ये सिंप्लीफाई हो चुका है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, ये मैं बहुत दफ़ा पेपर में भी दे चुका हूँ और ये बहुत दफ़ा बोर्ड के पेपर्स में भी आ चुका है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है शॉर्ट क्वेश्चन के लिहाज से प्लस लॉन्ग क्वेश्चन के लिहाज से। ये एग्जामिनर के ऊपर डिपेंड करता है कि वो उसको लॉन्ग में देता है या शॉर्ट में देता है, बट ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अब उसने क्या कहा, उसने कहा कि आपके पास y equal to x के root minus one by x के रूट है, show that two x d y by d x plus y equal to two x के रूट। उसने क्या कहा कि आपने इसको प्रूव करना है, शो करना है। तो हमारे पास y क्या है, x के root minus one by x के रूट। आपके पास x के रूट वन बाई टू माइनस आपके पास क्या आ गया, ऊपर जाके माइनस वन बाई टू हो गया। अगेन डेरिवेटिव ले लें बहुत साइड के ऊपर, आप डिफ्रेंशिएट करेंगे। अच्छा, यहाँ तक तो आपके पास सिंप्लीफाई होगा जैसे हमने लास्ट में किया था। तो आपके पास <clears throat> आपके पास वन बाई टू हो गया, आपने जब इसके डेरिवेटिव लिया तो आपके पास माइनस वन बाई टू, और जब इसको पावर में अप्लाई किया आपके पास क्या आ गया, ये यहाँ तक आपके पास बहुत ईजी क्वेश्चन है। आगे देखें, उसने कहा कहा कि वन ओवर टू एक्स के रूट और वन ओवर टू एक्स, यहाँ पे एक्स थ्री बाई टू था, उसको ब्रेक किया तो आगे वन बाई टू और एक्स हो गया, तो वन बाई टू एक्स के रूट और आपके पास ये वन बाई टू एक्स के रूट और एक्स हो गया। उसने क्या कहा था कि आपने प्रूव करना है। अब जो डी वाई आ गया इसको टू एक्स के साथ बोथ साइड पे मल्टीप्लाई कर दें, तो जो टू एक्स मल्टीप्लाई हुआ तो इस टू के साथ ये टू क्या हो गया, कैंसिल, तो इसके साथ ये टू इसके साथ कैंसिल हो गया और ये एक्स एक्स के साथ कैंसिल हो गया। तो आप क्या करेंगे, इसके ऊपर यहाँ तो दो ऑप्शन हैं आपके पास, या तो आप इसको रैशनलाइज कर दें तब भी आपके पास आंसर वही आएगा, नहीं तो आपके पास ये जो एक्स है जैसे मैंने यहाँ पे मेंशन भी किया हुआ है, तो आप एक्स के रूट डॉट एक्स के रूट ओवर एक्स के रूट लिख सकते हैं, वन प्लस ओवर एक्स के रूट, इसके साथ कैंसिल हो गया एक्स के root plus one by x. अब आपने क्या करना है, उसने कहा कि आपने वाई भी ऐड करना है, तो आपने ऐड वाई को बोथ साइड पे ऐड कर देना है। तो वाई ऐड किया बोथ साइड पे, तो एक्स के root plus one by x के रूट वन एक्स के रूट माइनस वन बाई एक्स। अब ये जो हिस्सा है वो आपके पास ये वाई है, तो देखें माइनस प्लस के साथ क्या हो गया, cancel, x plus x and root और प्लस एक्स, तो आपके पास क्या होएगा टू इंटू एक्स के रूट। तो क्वेश्चन नंबर सेवनटीन भी बिल्कुल ऐसे ही है, बहुत इंपॉर्टेंट है ये भी। उसने कहा y इक्वल टू आपके पास क्या आ गया, x power four plus two x plus two, prove that d y by d x equal to four x into y square root minus one. तो हम वाई को लेट कर लेते हैं, इसका डेरिवेटिव ले लें बोथ साइड के ऊपर। फोर एक्स यहाँ से आप कॉमन ले लें एक्स के प्लस वन। अब मैथ का एक रूल होता है, देखें बात यह है कि उसने क्या कहा था, प्रूव करना है कि आपके पास फोर एक्स, फोर एक्स तो आपके पास यहाँ पे आ गया। अब आपको क्या चाहिए, स्क्वायर रूट भी चाहिए, तो स्क्वायर रूट ऑफ स्क्वायर बन नहीं सकता इससे, जब तक हम ये नहीं करेंगे और ये नहीं करेंगे तो ये चीज़ नहीं बन सकती। तो हमने क्या किया, हमने स्क्वायर रूट भी लिया और स्क्वायर भी लिया। और इसका फार्मूला ओपन कर दें, x power four plus two x plus one. अब आप x power four plus two x plus one कर लिए, ज़रूरत क्या है, हमें चाहिए ये वाली चीज़। ये देखें ना, x power four plus two x plus two, but यहाँ पे क्या है, x power four plus two x plus one, तो हम प्लस वन ऐड भी कर देते हैं और माइनस भी कर देते हैं, जैसे यहाँ पे किया है। अब इसका फ़ायदा क्या होगा, x power four plus two x plus two, ये तो आपके पास जो हिस्सा है ये तो आपके पास वाई के इक्वल है, और ये माइनस वन वैसे का वैसे, तो आपके पास प्रूफ हो गया। बाकी क्वेश्चन जो हैं वो इजी हैं, वो आप खुद ट्राई कीजिएगा। इंशाल्लाह जो है वो एक्सरसाइज 2.4 मैं अपलोड करूँगा। आपको कोई क्वेश्चन में प्रॉब्लम हो तो आप दोबारा पूछ लीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।